मिलने वाली है। मैंने सरकार के अफसरों को दो सूचनाएँ दी हैं, जिस बात को आप प्रचारित कर सकते हैं। कुछ व्यापारियों को लगता है कि भाई अभी हम डिजिटल चले जाएँगे और हमारा टर्नओवर बढ़ जाएगा। पहले तो हमारा टर्नओवर कैश था तो हम लिखते नहीं थे, अब डिजिटल जाएँगे। अभी तो हम सब लाइन पे आना चाहते हैं, मोदी जी के साथ चलना चाहते हैं, लेकिन अगर उसके हिसाब से आप पुराना निकालोगे कि भाई तुम्हारा दिसंबर में डिजिटल में दो लाख था, इसका मतलब कि तुम्हारा जुलाई अगस्त में भी दो लाख होगा, तब तो तुमने बीस हजार लिखाया था, चलो पुराना भी निकालो। मैंने सरकार के सभी अधिकारियों से कह दिया है, पुराना कोई पोस्टमार्टम नहीं करना है, वरना आप किसी को भी मुख्य धारा में ला ही नहीं पाओगे, ला ही नहीं पाओगे। आठ तारीख के पहले ऐसा ही हम हम चाहते हैं कि मजदूरों का शोषण बंद होना चाहिए, मजदूरों को उनका हक का पैसा मिलना चाहिए। आज क्या होता है, कैश देते हैं और कहते हैं इतना, देते हैं इतना। क्यों ऐसा करते हैं? कुछ मानो पूरा भी देते हैं, लेकिन उनको लगता है कि ये लेबर एक्ट में आ जाएँगे, इसलिए वो रिकॉर्ड नहीं रखता है। अब डिजिटल पेमेंट से वो लेबर एक्ट के अंदर आएगा। उसके लिए भी कुछ लोगों का कहना है कि साहब ये पुराना न खुले। मैं लेबर मिनिस्ट्री से भी कहा है कि आठ नवंबर के पहले, अब आप कहोगे भी तुम्हारे यहाँ तो सौ एम्प्लॉई हैं, तुम डिजिटली सौ को देते हो, पहले तो तुम दस ही बताते थे, अब पुराना भी निकालो, छह साल का निकालो। ये अफसरशाही नहीं चलेगी। बहुत साफ हूँ मैं इसे, मैं इस देश के सामान्य मानवी के लिए ये सरकार जितना सकारात्मक कर सकती है उस करने के पक्ष में हूँ। और इसलिए आठ नवंबर के बाद जो भी मुख्य धारा में आना चाहते हैं उनको अवसर मिलना चाहिए, और ये डिजिटल व्यवस्था के कारण ये संभव होगा। और देश का हर व्यक्ति जी ये ये अफसरशाही का जुल्म सहने को तैयार नहीं है, हम उससे मुक्त कराना चाहते हैं। और एक ऐसी सरकार है जो अफसरशाही से भी सामान्य नागरिक को मुक्त कराने के लिए खुद कदम उठा रही है। तो ये आगे की सोच आप कल्पना कर सकते हैं, जब छह मिनट में लोन मिल जाएगा वो कितना बड़ा निर्णय कर पाएगा जी। उसके सामने मान लीजिए बाजार में कुछ खरीदने के लिए, बेचने के लिए किसान आया है, पैसा नहीं है, लेकिन वो अपना रिकॉर्ड तुरंत रिक्वेस्ट करेगा ऑनलाइन मोबाइल से, वो तुरंत अपना रिकॉर्ड देखेगा और छह मिनट में लोन मिल जाएगा। तो किसान जो माल लेकर के आया है वो तुरंत खरीद लेगा, किसान का भी फायदा होगा, व्यापारी को भी काम हो जाएगा, बैंकिंग सिस्टम भी सरल हो जाएगी। इतनी संभावनाएँ डिजिटल में पड़ी हुई है।
और इसलिए ये डिजिटल सिर्फ नोटों, कागज की नोटें कम करने का कार्यक्रम नहीं है जी, ये पूरी तरह वे ऑफ लाइफ बदलने का कार्यक्रम है, एक वे ऑफ इकोनॉमिक सिस्टम को बदलने का कार्यक्रम है। और दुनिया में उन्हीं देशों ने प्रगति की है जिन्होंने इन बदलाव को समय रहते हुए स्वीकार किया है। हम लोगों का ये प्राइम रिस्पांसिबिलिटी होनी चाहिए कि हम इस बात को आगे बढ़ाएं। पंद्रह हजार परिवारों को हर दिन इनाम, आप पहुंच सकते हैं लोगों के पास। आप ध्यान रखिए कि आपके इलाके में किसको ड्रॉ लगा है, उनका सम्मेलन कीजिए। देखो भाई, मेरे यहां एक हजार रुपया आ गया। ये बात आपको एनकैश तब होती है जब आप उसके साथ जुड़ते हैं। बाकी सरकार एक के बाद एक जनहित में कदम उठा रही है और आपको अब पता चल गया होगा, हम टुकड़ों में नहीं सोचते हैं, एक पूरा फुल स्केल डिजाइन के साथ सोचते हैं, पत्ता धीरे धीरे खोलते हैं, लेकिन पूरे स्केल में सोच करके चल रहे हैं, उसी को आगे बढ़ना है। बेनामी संपत्ति का कायदा पहले पास किया था, डिजिटल का फरवरी से अक्टूबर तक तेईस महत्वपूर्ण डिसीजन लिए हुए इस सरकार ने। डिजिटल प्रमोशन के लिए फरवरी से अक्टूबर तक तेईस महत्वपूर्ण डिसीजन लिए हुए हैं। लेकिन अगर हम उसको ध्यान नहीं रखेंगे, हम उसको ऐसे ही कार्रवाई मानेंगे तो बदलाव नहीं आ सकता है। और जो सफलता मिली है जी इस अभियान को, कोई कल्पना नहीं कर सकता है कि ऐसी सफलता मिले। जन समर्थन मिला है। और मैंने पहले दिन कहा है, पचास दिन मुश्किल है, मुश्किलें बढ़ती जाएगी, लेकिन पचास दिन के बाद मुश्किलें कम होते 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 स्थिति नॉर्मल होने में देर नहीं लगेगी। पचास दिन अभी भी अभी भी मैं कह रहा हूं, वैसे आज रिपोर्ट शुरू हुआ है कि काफी नॉर्मल हुआ है, फिर भी मैं कहता हूं पचास दिन तकलीफ है ही है। पचास दिन के बाद एकदम ऊंचाई तकलीफ पहुंचेगी, फिर धीरे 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 करके ठीक होगा। ये बात हमको लोगों को बतानी होगी। अच्छा करने का हमारा प्रयास है, होके रहेगा, मेरा विश्वास है। बहुत बहुत धन्यवाद।